Happy Diwali to all of you. तो आज है दिवाली, आप सभी को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और मैं अभी घर की साफ़ सफाई करके डेकोरेशन करके नहा धो के बस रंगोली बनाने बैठ गई हूँ। शाम का टाइम है, चार बज रहे होंगे और चार बजे से मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। पहले ब्लॉग बनाने का बिल्कुल मन नहीं था क्योंकि आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देते। फिर मैंने सोचा नहीं, कई सारे लोग को मेरा ब्लॉग अच्छा लगता है तो चलिए मैं उनके लिए बनाती हूँ। तो यहाँ पे रंगोली बनाने से लेके स्टार्ट हो गई। माँ बेटी बैठ गए थे रंगोली बनाने और यहाँ पे इनकम्प्लीट है। कुछ इस तरह से रंगोली मैंने बनाई, मोर बनाया है। और अभी आप देखिएगा फाइनल लुक बहुत ही अच्छा आएगा। और सॉरी गाइस, सुबह से बिल्कुल ही टाइम नहीं मिला था मतलब फेस टू फेस बात करने के लिए, इसलिए पूरे वीडियो में आपको वॉइस ओवर ही करती दिखूंगी मैं। तो फाइनल कुछ इस तरह से रंगोली बन के रेडी हो गई है। शाम को बहुत ही अच्छा लग रहा था दिया वगैरह के साथ। और यहाँ पे हस्बैंड मेरे लेके आए थे कुछ प्लांट, और जैसे इसमें गेंदा था, गुलाब था, डहेलिया था। तो ये आंटी हमारे यहाँ काम करती हैं, बर्तन धुलने का काम करती हैं, तो इनसे ही मैंने लगवा लिया इसको। मैंने कहा दिवाली से अच्छा दिन और क्या होगा। अभी तक कोई भी प्लांट इस न्यू घर में नहीं लगे थे, तो फाइनली इसको लग गया। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में लग गई थी। मैंने कहा कि जल्दी जल्दी से खाना बना लेती हूँ क्योंकि शाम हो रही थी और दिए वगैरह भी लगाने थे। हमारे यहाँ दिवाली में सूरन की सब्ज़ी बनना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और बहुत पहले से ही बनता चला आया, बचपन से देखते हैं। ससुराल में भी यही है और मायके में भी यही है। तो सूरन की सब्ज़ी मैंने यहाँ पे छौंका लगा दिया है, वो उधर पक रही है। दूसरी साइड में यहाँ पे मटर पनीर क्या कहते हैं ग्रेवी बना रही हूँ। पनीर को फ्राई किया, उसकी ग्रेवी बना रही हूँ। ग्रेवी बनाते बनाते मेरे साथ ऐसा हादसा हुआ मैं क्या ही बताऊँ। गरम गरम बैटर डाल दिया था ब्लेंडर में और ब्लेंडर ने छप्पा से मार दिया, पूरा किचन मैसी हो गया था। बहुत गुस्सा लगी, क्लीन किया। उसके बाद यहाँ पे ग्रेवी मैंने बनाया, मसाले को भून लिया। उसके बाद यहाँ पे आ, आ, मटर और पनीर को डाल के अच्छे से मैं यहाँ पे भूनूंगी, एक से दो मिनट पानी डाल दूँगी। कई सारे लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है, बस इसीलिए शेयर कर रही हूँ। पहले ब्लॉग चैनल था तो वहाँ शेयर करती थी।
क्या बना रही हो मम्मी?
सूरन की सब्जी और मटर पनीर।
ओह अच्छा।
हाँ, ये बनती है, स्पेशल है दिवाली की।
अच्छा।
दिखाओ।
वाह।
सब्जी मेरी हो गई है, धनिया पत्ती डाल दूँगी, कसूरी मेथी डाल दूँगी। उसके बाद अभी मुझे चावल बनाना है और पूरियाँ मैं बनाऊँगी, सैलड वगैरह कट करना।
हैप्पी दिवाली दोस्तों, happy Diwali guys, happy Diwali दोस्तों।
और यहाँ पे आज दिवाली के दिन ही आ गया हमारा सोफ़ा। लखनऊ में हमने ऑर्डर दे रखा था बनने के लिए एक हफ्ते पहले। उन्होंने बोला था धनतेरस के दिन आ जाएगा, बट ना धनतेरस को आया ना छोटी दिवाली पे आया। फाइनली अब भी आया, तो इसको मैं अरेंज करवा रही, सेट करवा देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कैसा लग रहा है।
आ गया, आ गया, आ गया,
चला जाएगा, चला जाएगा।
आ गया।
सो गाइज़ सोफ़ा वगैरह सेट हो गया था, अभी मैं बाद में उसका पूरा लुक आपको दिखाऊँगी। यहाँ पे देखिए हम हस्बैंड वाइफ पूजा करने के लिए बैठ गए हैं और मंदिर बताना कैसे सजाया है अच्छा लगा आपको। और यहाँ पे मेरी बिटिया रानी ने बनाया था तो रोटेट मोड में नहीं बनाया, स्ट्रेट में बना दिया है। तो आप लोग देख लीजिएगा, देख पा रहे होंगे I think. तो यहाँ पे पूजा हो गई है मतलब अब आरती करेंगे। तो आरती इस तरह से मतलब कर रहे हैं हम दोनों लोग। फिर उसके बाद बच्चे ने, बच्चों ने भी किया था वो। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है ना जो रिकॉर्ड नहीं हो पाती है, क्योंकि ऐसा होता है वीडियो बनाने के चक्कर में इंजॉयमेंट भी नहीं हो पाती। और मेरे हस्बैंड को ये पता मतलब उनको ये नहीं पसंद है कि पूजा पाठ के दौरान भी वीडियो वीडियो बनाए, बट थोड़ा सा मैंने बिटिया रानी से कह के बनवा लिया था ताकि आप लोग के साथ में मैं शेयर करूँ। और ऐसा नहीं है कि उनको वीडियो बनाना पसंद नहीं, बट वो कहते हैं कि पहले एक काम पे फोकस कर लो, ये सारी चीज़ें बाद में हो जाएगी। तो मंदिर देखिए, मंदिर बहुत ही प्यारा लग रहा था, मैंने सजाया है इसको बहुत ही अच्छे से। आप लोग बताना, और अच्छे से मैं कर सकती थी बट मेरे पास टाइम नहीं था, इसलिए हस्बैंड ने बोला बहुत ज़्यादा तामा झामा ना करो, सिंपल में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो बस लड़ी ऐसे लगा दिया था। और ये देखिए हमारे लक्ष्मी गणेश जी के दर्शन कर लीजिए। यहाँ पे देखिए रंगोली आ, मैंने बनाया था, तो यहाँ पे दिए मैं लगा रही हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी रंगोली। उसके बाद मुझे कुछ काम आ गया था तो मैं चली गई थी। तो छोटा बच्चा ना वो भी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, किसी तरह <laughs> मैनेज करके मैंने बनाया। और जब मैं रंगोली बना रही थी तो मेरा बाबू दो घंटे के लिए सो गया था, तभी फाइनली ये रंगोली बन पाई थी। और थोड़ा सा इसने ख़राब भी कर दिया था बाद में, तो कोई नहीं, बच्चे हैं तो करेंगे। पूजा वूजा हो गई, हम लोग पटाखे जलाने आ गए हैं। तो हस्बैंड यहाँ पे पहले ही शुरू हो गए थे, मैं अंदर थी बट भाग के आई। और यहाँ पे थोड़ा सा देखिए बच्चों ने मैस कर दिया है, तो <laughs> इग्नोर करिएगा। और मैंने कहा चलो आपको साथ ही साथ अपना घर दिखा देती हूँ कैसे सजाया है। तो आपने देखा कुछ इस तरह से लड़ी वड़ी लगा के सजाया। बाहर जो स्कूटी खड़ी थी उसको हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट दिया है, तो ये बहुत टाइम से लेने के लिए सोच रही थी, तो इलेक्ट्रिक स्कूटी है वो, अगर आप लोग पूछेंगे तो डिटेल में बता दूंगी। और यहाँ पे देखिए दिया वगैरह मैंने लगा दिया है, और सारे दिया मैंने लगाए थे बट बुझ गए थे, काफ़ी लेट मैं ये बना रही हूँ। तो ये देखिए हमारा सोफ़ा कैसा लगा, बहुत ही प्यारा सोफ़ा है। मेरे हस्बैंड का सपना था इस तरह का सोफ़ा बनवाना, और तो उन्होंने बनवाया। कुछ बैकग्राउंड देखिए मैंने इस तरह से सजाया है, जो फेस्टिव वाइब्स है, फुल फेस्टिव वाइब्स मिल रही है इस रूम में। यहाँ पे इस तरह से एक प्लांट रखा है ग्रीन कलर का, और दीवान है, दीवान के सारे जो सेट हैं उसको लगाया। यहाँ पे एक वॉल हैंगिंग लगाया, उस पर भी लाइट वगैरह लगाया है, और प्लांट पे भी लाइट वगैरह मैंने लगाया है। ये काउच, तो सोफे का पूरा सेट बहुत ही सुंदर लगा। आप लोग को कैसा लगा? ग्रे कलर बनवाया है, डार्क ग्रे, ताकि गंदा ना हो, क्योंकि घर में बच्चे हैं तो गंदे हो होती हैं चीज़ें जो लाइट कलर की हैं, तो इसलिए डार्क कलर चूज़ किया। और रंगोली यहाँ पे लॉबी में बनाया है। और यहाँ पे देखिए मिरर में इस तरह से जो होते हैं नहीं प्लांट्स आर्टिफिशियल, वो मैंने लगा दिया है, बेल जो आप बोल सकते हैं मनी प्लांट वाले।
किचन बहुत ज़्यादा इसका काउंटर टॉप मैसी हो रखा है बिकॉज़ खाना वाना बनाया तो ऐसे छोड़ दिया, बिल्कुल टाइम नहीं था समेटने का। यहाँ पे एक आर्टिफिशियल प्लांट रखा है, रंगोली मैं फिर से आपको दिखा दे रही हूँ। अब चलते हैं बेडरूम में तो ये रहा हमारा मास्टर बेडरूम। और ये बेड भी अभी जल्दी में ही परचेज़ किया है मैंने, क्योंकि मैं ब्लॉग शेयर नहीं करती हूँ, इसलिए कुछ दिखा नहीं पाती हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने अपने रूम को सजाया है। ज़्यादा कुछ नहीं किया, बहुत ही सिंपल तरीके से सजाया, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं था, क्योंकि घर की साफ़ सफाई में ही हफ्ता दस दिन निकल गया। दो अलमीराज रखी हैं, बेड है और ज़्यादा कुछ नहीं। एक रैक मैंने यहाँ रखा है जिसमें मेकअप का सामान अपने रखा है, दो फूलदान रखे हैं, बस और कुछ नहीं है। अभी अब मुझे अपने घर का इंटीरियर कराना है, इसीलिए मेरे हस्बैंड बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा चीज़ें मत लगाओ, रूम भरा भरा लगता है तो अच्छा नहीं लगता, बाद में अच्छे से इंटीरियर अगली दिवाली तक कराएंगे। और ये हमारा मंदिर वाला रूम है। तो मेरे जो है आ, दो बेडरूम का ये घर है, अभी ग्राउंड फ्लोर ही बना है। फ़र्स्ट फ्लोर हो सकता है मे बी नेक्स्ट ईयर बनवाएं हम लोग, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी में <laughs> बना था। तो आप यहाँ पे बच्चे आ गए थे बाहर। और अगर आप लोग बोलोगे ना तो फुल डिटेल में मैं अपना होम टूर करा दूँगी, ठीक है। और वैसे जब न्यू न्यू घर में हम लोग शिफ्ट हुए थे, जब गृह प्रवेश था, तो पूरा होम टूर दिया है, आप लोगों ने नहीं देखा, जाके देखिए। तो बच्चे यहाँ पे देखिए आ गए हैं, एंजॉय कर रहे हैं, और बाबू भी बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहा है। और हस्बैंड को मेरे दिवाली पे पटाखे जलाना बहुत पसंद है, बहुत ढेर सारा पटाखा लेके आए थे ये। सो आप देख सकते हो मेरा बाबू कितना एंजॉय कर रहा है। ये इसकी दूसरी दिवाली है, पहली दिवाली पे बहुत छोटू सा था, इस बार समझ रहा है। और इसके पापा इसके हाथ से ले लिए तो नाराज़ होके चला गया। और अभी हम यहाँ पे हस्बैंड वाइफ अनार जलाने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को आप लोग एंजॉय करिए, म्यूज़िक में लगा दे रही हूँ। हस्बैंड पटाखे बहुत ज़्यादा लेके आए थे, तो ये इतना पटाखा जलाने के बाद में इतना बच गया है। तो इसको कल परसों दो तीन दिन जलाएंगे हम लोग भाई दूज तक। होगा होगा होगा, सुन लग रहा है। ये भागो बाबू।
पटाखे जलाने के बाद हम लोग ने खाना खाए, ये मेरी थाली है तो आप लोग भी खा लीजिए। और इतना ज़्यादा थकान हो गई थी गाइस, कुछ खाया नहीं गया। और इसमें इतना खाना आप देख रहे हो ना, मैं, मेरे हस्बैंड दोनों लोग मिलकर खाएँगे, क्योंकि अकेले खाने का कुछ मन ही नहीं हो रहा था, इतनी ज़्यादा थकावट थी। और अब यहाँ पे देखिए छत पे आ गए थे खाना वाना के खाने के बाद मैंने चेंज कर लिया था। लालटेन जलाना भूल गए थे हम लोग, क्योंकि लालटेन भी लेके आए थे तो ध्यान ही नहीं रहा, अलग रूम में रख दिए थे। तो यहाँ पे लालटेन उड़ाया हम लोगों ने, तो काफ़ी ऊपर गई, बहुत मज़ा आया। मुझे दीपावली में ये सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो फुलझड़ी, चकली जलाना, अनार जलाना और सबसे अच्छा लालटेन जलाना लगता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। किस किस को अच्छा लगता है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। सो नए घर में पहली दिवाली मेरी बहुत ही अच्छी लगी, हम लोगों ने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। बस हाँ, ये साफ़ सफाई करते करते हालत बहुत ज़्यादा डाउन हो गई है। सो चलिए वीडियो का ही एंड करते हैं। वीडियो एंड करने से पहले आप लोगों के लिए ये दिवाली की मिठाई ज़रूर मुँह मीठा करिएगा और मीठे मीठे कमेंट एंड लाइक्स करिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो में। Happy Diwali to all of you, bye bye and take care.